Hello friends and yes friends, आज का हमारा टॉपिक है enoxacin एंड Ciprofloxacin, जो कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में यूज़ किए जाने वाले एंटी इन्फेक्टिव्स हैं और हमारे medicinal chemistry third course code BP 601T B Pharm six semester third year के सिलेबस में देखने को मिलते हैं। इस video में हम लोग enoxacin और Ciprofloxacin की केमिस्ट्री, इसका structure, mechanism of action, metabolism, uses इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला आज का जो हमारा एजेंट है वो है enoxacin. enoxacin जो है वो भी नैलिडिक्सिक एसिड जैसा Structure रखता है, जैसा हमने पिछले video में नैलिडिक्सिक एसिड को आपको बताया था। और हम कह सकते हैं कि ये एक सिक्स फ्लोरो नेप्थाइरिडोन एंटीबैक्टीरियल एजेंट है, या फिर इसे हम लोग फ्लोरोक्विनोलोन्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये क्विनोलोन डेरिवेटिव्स हम इसे मानते हैं और इसके सिक्स पोजीशन पर यहाँ पर फ्लोरो सब्स्टिट्यूशन हमें देखने को मिलता है। जनरली जैसा कि नैलिडेक्सिक एसिड के केस में मैंने आपको बताया था, वैसे ही ये एक एग्जैक्टली क्विनोलोन रिंग ना हो करके यहाँ पर हमें नेप्थाइरिडोन रिंग देखने को मिलती है। नेप्थाइरिडोन में जनरली वन एट नेप्थाइरिडीन न्यूक्लियस देखने को मिलता है, जबकि हमारे क्विनोलोन रिंग में हमको एक नाइट्रोजन कंटेनिंग फ्यूज रिंग देखने को मिलती है। वन एट नेप्थाइरिडीन जो रिंग सिस्टम हम कह रहे हैं ये सिंपली एक नेफ्थाइरिडीन है, यानी नेप्थलीन जैसी रिंग सिस्टम है, यानी दो बेंजीन रिंग्स आपस में फ्यूज्ड हैं और पोजीशन नंबर वन और पोजीशन नंबर एट इन दोनों पर से कार्बन को हटा करके इन दोनों ही जगहों पर नाइट्रोजन जो है वो प्लेस किया जा रहा है। अगर एक नाइट्रोजन होता तो उसे हम लोग क्विनोलिन रिंग बोल सकते हैं, जबकि पहले और आठवें दोनों नंबर पर क्योंकि नाइट्रोजन्स हैं, दो नाइट्रोजन्स हैं, इसीलिए इसे हम लोग नेप्थाइरिडीन रिंग के नाम से जानते हैं। तो हम सिंपली कह सकते हैं कि जो enoxacin है वो एक वन एट नेप्थाइरिडीन फोर ओन या फिर नेप्थाइरिडोन बोल सकते हैं, या फिर वन एट नेप्थाइरिडीन फोर ओन है, जहां पर पोजीशन नंबर वन, पोजीशन नंबर थ्री और पोजीशन नंबर सेवन पर कुछ सब्स्टिट्यूशन किए गए हैं। पोजीशन नंबर वन पे हमें इथाइल ग्रुप का सब्स्टिट्यूशन देखने को मिलता है, पोजीशन नंबर थ्री पे हमें कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप का सब्स्टिट्यूशन देखने को मिलता है, पोजीशन नंबर सेवन पे हमें पिपराजिनाइल ग्रुप का जो है सब्स्टिट्यूशन देखने को मिलता है या पिपराजीन रिंग देखने को मिलती है। ये पिपराजीन रिंग जो है वो सेम एज नॉरफ्लॉक्सासिन है, यहाँ पर जैसे नॉरफ्लॉक्सासिन में हम देखा था वैसे ही है। कार्बोक्सिलिक एसिड और इथाइल ग्रुप सेम वैसे ही है जैसा कि हमारे नैलिडिक्सिक एसिड के केस में था, लेकिन क्योंकि इसे हम लोग सेकेंड जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स के अंतर्गत रखते हैं तो जो पोजीशन नंबर सिक्स है इसकी, वो वहाँ पर हमें एक फ्लोरो सब्स्टिट्यूशन देखने को मिलता है, फ्लोरीन का वहाँ पर आपको सब्स्टिट्यूशन देखने को मिलेगा, जैसा कि सभी फ्लोरोक्विनोलोन्स के क्लास ऑफ ड्रग में देखने को मिलता है। तो ये जितनी बातें मैंने कही, अगर उन सभी को आप Structure में देखिए तो और क्लियर हो जाता है।
दो फ्यूज रिंग सिस्टम है। इस दो फ्यूज रिंग सिस्टम में पहले नंबर पे और आठवें नंबर पे दोनों ही जगहों पर नाइट्रोजन हमें देखने को मिल रहा है। नंबरिंग हम यहाँ से शुरू करेंगे, one two three four five six seven eight, और ये नाइन और टेन जो है ये फ्यूज वाले कार्बन्स होंगे यहाँ पे, ठीक। तो पहले और आठवें दोनों नंबर पे यहाँ पर कार्बन को हटा करके नाइट्रोजन लगाया गया, इसीलिए इसे वन एट नेफ्थाइरिडीन रिंग बोल रहे हैं। अगर केवल पोजीशन नंबर वन पे नाइट्रोजन होता, यहाँ कार्बन होता, तो इसे क्यूनोलिन रिंग बोलते। क्योंकि यहाँ पे फोर्थ पोजीशन पर ऑक्सो लगा हुआ है, इसीलिए इसे नेप्थाइरिडीन ऑक्सो भी बोल सकते हैं, या फिर आ, हम लोग इसे बोल सकते हैं नेप्थाइरिडोन भी सीधे सीधे बोल सकते हैं। नेक्स्ट जो थर्ड पोजीशन है यहाँ पर जो आपको दिख रही है उस पर कार्बोक्सिलिक एसिड लगा हुआ है, थ्री पोजीशन पे लगा हुआ है, इसीलिए थ्री कार्बोक्सिलिक एसिड मैंने यहाँ पे लिख दिया। फोर्थ पोजीशन पे जो नाइट्रोजन था वहाँ पे हाइड्रोजन पाया जाता था, उस हाइड्रोजन को रिप्लेस किया गया है इथाइल ग्रुप के द्वारा, तो इसीलिए लिखा गया है वन इथाइल। सिक्स पोजीशन पर जैसा कि हर फ्लोरोक्विनोलोन्स में देखने को मिलता है, हाइड्रोजन को रिप्लेस किया गया है फ्लोरो ग्रुप के साथ, तो इसीलिए सिक्स फ्लोरो यहाँ पे हो गया। और जो सेवन पोजीशन का हाइड्रोजन है उसको रिप्लेस किया गया है एक पिपराजीन रिंग के द्वारा, या पिपराजिनाइल हम इसे ग्रुप बोल सकते हैं। पिपराजिनाइल या पिपराजीन जो रिंग होती है वो एक सिक्स मेंबर रिंग सिस्टम होता है जिसमें, और ये सैचुरेटेड रिंग सिस्टम होता है जिसमें हमें पहले और चौथे नंबर के कार्बन्स को हटा करके नाइट्रोजन्स को लगाना पड़ता है, या पहले और चौथे नंबर के पोजीशन पर नाइट्रोजन यहाँ पर होता है। तो जो पहले नंबर का नाइट्रोजन है उसी को यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन करके सेवन्थ पोजीशन पे के कार्बन पर अटैच किया गया है। तो ये हो गई जो जो Structure आपके सामने आ रहा है, इसी को हम क्या बोलेंगे, enoxacin. अब इसी Structure के हिसाब से हम इसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर देख लेते हैं, तो Structure और नाम दोनों तैयार हो जाएगा। आप देख रहे हैं कि पहले नंबर पे इथाइल लगा हुआ है तो वन इथाइल, सिक्स नंबर पे फ्लोरो है तो सिक्स फ्लोरो, फोर्थ नंबर पे ऑक्सो है तो इसलिए फोर्थ ऑक्सो, सेवन नंबर पे पेप्राजीन है तो पेप्राजीन, और ये पेप्राजीन पहले नंबर से इसके साथ जुड़ी हुई है इसीलिए वन आइल वर्ड का प्रयोग किया गया। वन एट नेप्थाथाइरिडीन है तो वन एट नेप्थाथाइरिडीन यहाँ पर आपको दिख रही है, और थर्ड पोजीशन पे कार्बोक्सिलिक एसिड है जो कि इसका पेरेंट नेम बना रही है, तो थ्री कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये हो गया इसका IUPAC nomenclature, that is one ethyl six fluoro four oxo seven piperazine one yl one eight naphthyridine three carboxylic acid, जो कि Structure हमारे नैलिडिक्सिक एसिड के Structure से काफ़ी कुछ मिलता जुलता है, जैसा हमने पिछले टर्न पे भी डिस्कस किया था नैलिडिक्सिक एसिड को। तो यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पे सेम है, जो थर्ड पोजीशन है वो आपकी सेम है, यहाँ पर फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पे भी ऑक्सो ग्रुप है, ये यहाँ पर वन एट नेप्थाइरिडीन रिंग देखने को मिल रही है। अंतर क्या आएगा, केवल इस सिक्स पोजीशन पर आप फ्लोरो ग्रुप लगा रहे हो और इस मिथाइल की जगह पर यहाँ पर पिपराजीन रिंग जो है वो आप सब्स्टिट्यूट कर रहे हो, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो ये हो गया इसका Structure एंड नॉमेनक्लेचर।
अब बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। तो जैसे इसके पहले हमने जो फ्लोरोक्विनोलोन्स देखे थे, ठीक वैसे ही अपना एक्शन शो करेगा। ये डीएनए गायरेज को इनहिबिट करेगा या फिर टोपोआइसोमरेज फोर को। डीएनए गायरेज जो है वो टोपोआइसोमरेज टू का एक टाइप है और टोपोआइसोमरेज जो है ये दोनों एंजाइम्स जो होते हैं वो बैक्टीरियल डीएनए की सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए ज़रूरी होते हैं और सेपरेशन कॉज करते हैं बैक्टीरियल डीएनए में। और इनका इनिबिशन करने की वजह से जो सेल डिवीज़न इत्यादि है, जो प्रो, प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है, जो आरएनए सिंथेसिस करनी है, वो सारा का सारा जो है वो बैक्टीरियल सेल के अंदर इनिबिट हो जाता है। तो हर फ्लोरोक्विनोलोन्स लगभग एक ही जैसे काम करता है, उसी तरीके से हमारा enoxacin भी काम करेगा, वो इनिबिट करेगा बीएनए सॉरी जो हमारा बैक्टीरियल डीएनए गायरेज है उसको और टोपोआइसोमरेज फोर को, और इसकी वजह से वो डीएनए के रेप्लिकेशन को, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को, रिपेयर को, रिकम्बिनेशन को, इन सभी प्रोसेसेस को क्या करेगा, बैक्टीरियल सेल के अंदर रोकेगा, इनहिबिट करेगा, जिससे बैक्टीरियल सेल की क्या हो जाएगी, ग्रोथ रुकेगी और अल्टीमेटली उसकी डेथ हो जाएगी। Uses की बात करें तो enoxacin जो है वो एक oral broad spectrum fluoroquinolone antibacterial agent है। कहने का मतलब कि ये हम इसे ओरली दे सकते हैं और ये कई प्रकार के बैक्टीरियाज को मारने के काम में आता है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के प्रति भी ये इफेक्टिव होता है, जैसा कि नेलिडेक्सिक एसिड नहीं था। नेलिडेक्सिक एसिड केवल ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में यूज़ कर सकते थे, तो यहाँ पर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया पे तो इसको यूज़ करेंगे, कुछ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारने के काम में भी ये आता है। खास करके इसको हम लोग यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस और गोनोरिया के केस में, जो कि एक बैक्टीरियल डिसीज़ होती है आ, जो कि आपके जेनाइटल्स में हो सकती है, उसको ठीक करने के लिए और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस को ठीक के ट्रीटमेंट में हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। ये ग्राम निगेटिव ऑर्गेनिजम्स के लिए काफ़ी पोटेंट ड्रग है और साथ ही साथ कुछ ग्राम पॉजिटिव एजेंट्स जैसे स्टेफिलोकोकाई इत्यादि के भी काम में आता है, उनको भी रोकने के काम में आता है। enoxacin को हम लोग जो है वाइड वैरायटी ऑफ इन्फेक्शंस में जनरली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइटिस, यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शंस हो रहे हैं जिसकी वजह से इन्फ्लामेशन हो रहा है उसको रोकने के लिए, या फिर कुछ इन्फेक्शियस जो डायरिया है उस केस में भी प्रयोग किया जा सकता है, और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में भी इस ड्रग का प्रयोग किया जा सकता है। Metabolism की बात करें तो जो enoxacin है वो जनरली जो है मेटाबोलाइज्ड होती है आपके लीवर में, और कुछ आइसोजाइम्स होते हैं जैसे कि आपका जो साइटोक्रोम पी फोर्टी के, वो हिपैटिक माइक्रोसोमल एंजाइम सिस्टम के अंदर पाए जाते हैं, जिनका इनिबिशन कॉज करती है enoxacin. और लगभग 40 परसेंट से लेकर के 60 परसेंट, अलग अलग जगहों पे अलग अलग लिखा हुआ है, लेकिन हम इसीलिए एक शब्द यूज़ कर सकते हैं मोर देन 40 परसेंट जो आप ओरली एडमिनिस्ट्रेशन देते हैं ड्रग का, इस ड्रग का, वो जनरली अनचेंज्ड यानी बिना मेटाबोलाइज्ड हुए आपके यूरिन में पाया जाता है। और हम यूरिन इन्फेक्शन में उन्हीं ड्रग्स का प्रयोग कर सकते हैं जो कि ज़्यादा मात्रा में या तो बिना चेंज हुए पहुंचे यूरिन तक, यानी उनका Metabolism ना हो, या फिर अगर Metabolism हो रहा है तो जो उनके मेटाबोलाइट्स हों वो भी एक्टिव हों बैक्टीरिया को मारने के लिए। तो यूरिन में अगर वो पहुंच रहे हैं तो यूरिन इन्फेक्शंस कहाँ हो सकता है, आपका ब्लैडर में हो सकता है, यूरेथ्रा में हो सकता है, वहाँ पर उस इन्फेक्शन को रोकने के काम में आता है। तो ये ड्रग भी मोर देन 40% जो है वो बिना ब्रेकडाउन हुए, बिना मेटाबोलाइज हुए यूरिन तक पहुंचती है, इसीलिए इसे हम लोग यूरिन इन्फेक्शन में यूज़ करते हैं। आज की हमारी सेकेंड एजेंट है Ciprofloxacin. हम सभी लोगों ने इसे कभी ना कभी ज़रूर खाया है और बहुत ही ईजिली अवेलेबल है हमारे आसपास। तो Ciprofloxacin भी एक synthetic broad spectrum second generation fluoroquinolone है और एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करती है। जैसा हमने नॉरफ्लॉक्सासिन को देखा था, लगभग वैसा ही Structure यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। केवल अंतर ये होगा कि पोजीशन नंबर वन पे आप वहाँ पर एक सिंपल चेन लगा रहे थे दो कार्बन की, जिसे आप इथाइल ग्रुप बोल रहे थे, उसकी जगह पर यहाँ पर साइक्लोएल्किल ग्रुप या साइक्लोप्रोपिल ग्रुप हमें देखने को मिलेगा। बस यही अंतर है, बाकी सारा कुछ नॉरफ्लॉक्सासिन जैसा ही है। यानी कि ये भी एक क्यूनोलिन मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव हम बोल सकते हैं, यानी क्यूनोलिन रिंग दिखेगा, उस पर एक सी ओ एच ग्रुप दिखेगा, या फिर इसे हम लोग एन एराइल पिपराजीन डेरिवेटिव बोल सकते हैं, यानी पिपराजीन रिंग के ऊपर एराइल सब्स्टिट्यूशन नाइट्रोजन के साथ जुड़ करके बन रहा है। तो ये दोनों ही जैसा नॉरफ्लॉक्सासिन में बोल रहे थे वैसे यहाँ पे भी बोल सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि Ciprofloxacin एक फोर ऑक्सोक्यूनोलिन डेरिवेटिव है, जिसे हम, हम लोग सिंपली क्यूनोलोन बोल देते हैं। क्यूनोलिन रिंग के ऊपर अगर ऑक्सो ग्रुप लगाओ यानी कीटोन में उसको कन्वर्ट करिएगा तो उसी को आप लोग क्या बोलते हैं, क्यूनोलोन बोल देते हैं। तो इसे हम फोर ऑक्सोक्यूनोलिन या फिर क्यूनोलोन बोल सकते हैं, जिस पे सब्स्टिट्यूशंस किए जा रहे हैं अलग अलग पोजीशंस पर, सेम एज जैसा कि नेलिडेक्सिक एसिड के में किया गया, या फिर अभी आपने enoxacin देखा वहां पे हमने किया, या नॉरफ्लॉक्सासिन में किया था, ठीक वैसे पोजीशन नंबर वन, पोजीशन नंबर थ्री और पोजीशन नंबर सेवन। तो पोजीशन नंबर वन के ऊपर जो सब्स्टिट्यूशन है यहाँ पर वही अंतर है नॉरफ्लॉक्सासिन से, जैसे मैंने कहा that is cyclopropyl group आपको यहाँ पर लगाना है। पोजीशन नंबर थ्री पे वही कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगा होगा और पोजीशन नंबर सेवन पर same as norfloxacin piperazine ring group देखने को हमें मिलेगा, या enoxacin जो अभी आपने देखा ठीक वैसे ही पिपराजीन रिंग या फिर पिपराजिनाइल ग्रुप जो है वो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्योंकि ये एक फ्लोरोक्विनोलोन है तो पोजीशन नंबर सिक्स पर, जैसा कि हम लोग बार बार पढ़ रहे हैं, हमने सार में भी पढ़ा था, पोजीशन नंबर सिक्स पर हमको एक फ्लोरो सब्स्टिट्यूशन जरूर देखने को मिलेगा, जैसा कि हर फ्लोरोक्विनोलोन में देखने को मिलता है। तो आइए इसके Structure को देख लेते हैं। जितनी बातें अभी मैंने कही वो सब आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि एक सॉरी दो फ्यूज रिंग सिस्टम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लेकिन एट्थ पोजीशन पर यहाँ पे कार्बन है, यानी कि यहाँ पे नाइट्रोजन नहीं है, इसीलिए इसे क्यूनोलिन बोलेंगे, क्योंकि सिर्फ पहले नंबर के नाइट्रोजन, पहले नंबर के कार्बन को हटा करके नाइट्रोजन लगाया गया है, और पहले नंबर के कार्बन के सॉरी नाइट्रोजन पर यहाँ पे हाइड्रोजन भी होता है, इसीलिए वन एच क्यूनोलिन रिंग भी बोल सकते हैं। इसी हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पर साइक्लोप्रोपिल ग्रुप जो है वो लगाया गया है। बस यही अंतर है नॉरफ्लॉक्सासिन के Structure में और इस ड्रग, इस ड्रग के Structure में। जैसा कि हम लोगों ने पिछले टर्न पे भी डिस्कस किया था, हमारे नॉरफ्लॉक्सासिन को हम बार बार बोल रहे हैं, तो आप देख सकते हैं नॉरफ्लॉक्सासिन में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर पोजीशन नंबर वन पर इथाइल चेन थी, इसी इथाइल ग्रुप को हमको यहाँ पे रिप्लेस करना है और एक साइक्लोप्रोपाइल ग्रुप लगाना है, तीन कार्बन की साइक्लिक रिंग सिस्टम लगानी है। बाकी सब कुछ क्या रहेगा, सेम रहेगा, कुछ भी यहाँ पर बदलेगा नहीं। जैसा कि पोजीशन नंबर थ्री पे आपको सी ओ एच ग्रुप देखने को मिल रहा है, जिसे हम लोग थ्री कार्बोक्सिलिक एसिड बोल रहे हैं। फोर्थ पोजीशन पर ऑक्सो ग्रुप देखने को मिल रहा है तो उसे फोर ऑक्सो बोल रहे हैं, कीटोन ग्रुप है यहाँ पे। पोजीशन नंबर सिक्स पे हमको सिक्स फ्लोरो ग्रुप दिख रहा है, यानी फ्लोरो ग्रुप लगा हुआ है पोजीशन नंबर सिक्स पे। और पोजीशन नंबर सेवन पर हमें पेप्राजिनाइल ग्रुप देखने को मिल रहा है या पेप्राजीन रिंग देखने को मिल रही है। सिक्स मेंबर्ड एक सैचुरेटेड रिंग सिस्टम है जिसमें पहले और चौथे नंबर पे नाइट्रोजन लगा होता है। पहले नंबर के नाइट्रोजन से ही इसको रिंग के साथ जोड़ते हैं, इसीलिए हम लोग इसे सेवन पेप्राजिनाइल या पेप्राजीन वन आइल भी बोल सकते हैं। तो ये था Structure ऑफ Ciprofloxacin. अब इसी Structure को याद रखना इसलिए आसान है क्योंकि जैसे नॉरफ्लॉक्सासिन पढ़ा आपने, इनॉक्स, सभी एक दूसरे से कुछ ना कुछ अंतर है, ज़्यादा अंतर नहीं है, तो आप याद रख सकते हैं। इसी Structure से हम इसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर निकाल सकते हैं। तो इसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में आप देख रहे हैं कि पहले नंबर के नाइट्रोजन के ऊपर साइक्लोप्रोपिल लगा हुआ है, तो हमने कह दिया वन साइक्लोप्रोपिल। तीन कार्बन की चेन सॉरी है और साइक्लिक Structure में आ गई है, तो उसी को आप बोलेंगे साइक्लोप्रोपिल। सिक्स नंबर पे फ्लोरो लगा हुआ है तो फ्लोरो लगा लिया। फोर्थ नंबर पे ऑक्सो है तो फोर ऑक्सो हो गया। सेवन नंबर पे पेप्राजिन, और ये इसके पहले नंबर से लगी हुई है इसीलिए पेप्राजिन वन आइल बोल दिया। क्यूनोलिन रिंग सिस्टम है तो क्यूनोलिन हो गया। और थर्ड पोजीशन पे कार्बोक्सिलिक एसिड है तो थ्री कार्बोक्सिलिक एसिड। अब एक चीज़ और समझने वाली बात है कि हम लोग वन एच क्यूनोलिन भी यहाँ पर लिख सकते हैं, कोई गलत नहीं होगा क्योंकि ये वन एच क्यूनोलिन का ही Structure है। ठीक है, तो इसका आईयूपीएसी नाम हो गया one cyclopropyl six fluoro four oxo seven piperazinyl sorry piperazine one yl quinoline three carboxylic acid. Mechanism of action की बात करें तो सेम जैसे अभी आपने enoxacin का देखा या नॉरफ्लॉक्सासिन का आप देख रहे थे, सेम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन रहेगा क्योंकि ये सेम क्लास की ड्रग है तो सेम ही मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगा। ये भी अपना एक्शन बैक्टीरियल डीएनए गायरेज और टोपोआइसोमेरेज फोर, जिसे हम लोग टोपोआइसोमेरेज टू भी बोल सकते हैं डीएनए गायरेज को, इन्हीं दोनों एंजाइम्स का इनिबिशन कॉज करके अपना इफेक्ट शो करती है। Ciprofloxacin बहुत ज़्यादा इसलिए यूज़ की जाती है क्योंकि ये जो बैक्टीरियल डीएनए गायरेज है उस पर सौ गुना ज़्यादा एफिनिटी शो करता है then the normal जो हमारा जो सेल होगा और उसका जो डीएनए गायरेज होगा उसके अगेंस्ट। यानी ये आप कह सकते हैं कि सिंपली जा करके बैक्टीरिया के ही डीएनए गायरेज पर ज़्यादा से ज़्यादा बाइंड करेगा या उसको रोकने की कोशिश करेगा, हमारे नॉर्मल सेल के साथ ऐसा कोई भी हरकत नहीं करेगा।
जितने भी quinolones होते हैं या फ्लोरोक्विनोलोन्स होते हैं वो सभी बैक्टीरियल या बैक्टीरिसाइडल ड्रग्स होते हैं और ये अपने जो एक्शन शो करते हैं या बैक्टीरिया को किल करने का जो काम करते हैं वो सिंपली डीएनए रेप्लिकेशन को को इंटरफेयर करके और इस प्रोसेस को रोक करके करते हैं। इसी के साथ साथ इन दोनों एंजाइम्स यानी कि टोपोआइसोमेरेस फोर, टोपोआइसोमेरेस टू या डीएनए गायरेज जिसे बोल रहे हैं, इन एंजाइम्स को रोक करके, इन एंजाइम्स को इनहिबिट करके बैक्टीरियल डीएनए रेप्लिकेशन, जैसा कि हम लोगों ने जो पहला वीडियो बनाया था जहाँ पे हमने आपको urinary tract anti infective agents का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बड़े ही साधारण तरीके से बताया था, सेम वही आप हर जगह लिख सकते हैं कि ये डीएनए रेप्लिकेशन को, ट्रांसक्रिप्शन को, रिपेयर और रिकम्बिनेशन जो प्रोसेस है बैक्टीरियल डीएनए की उसको रोकता है और बैक्टीरियल सेल की ग्रोथ को रोकता है, उनके डिवीजन को रोकता है और इस तरीके से बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। Uses की बात करें तो Ciprofloxacin generally urinary tract infections को रोकने के काम में आता है, फ्लोरोक्विनोलोन है और इसका मेन यूज जो है वो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में हम लोग यूज़ करते हैं। लेकिन ये भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबैक्टीरियल है, कई सारे ग्राम निगेटिव और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट इसका प्रयोग किया जा सकता है। कुछ ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया जैसे एसेरिचिया कोलाई है, क्लेबसिएला न्यूमोनी है, प्रोटियस मिराबिलिस या फिर सुडोमोनास आर्गिनोसा, इन सभी के खिलाफ आप इसको यूज़ कर सकते हैं या और भी बैक्टीरिया हैं जिनके खिलाफ आप यूज़ कर सकते हैं, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। और ग्राम पॉजिटिव के लिए थोड़ा सा लेस इफेक्टिव है then the gram negative, लेकिन फिर भी यूज़ किया जाता है, जैसे स्टेफिलोकॉकस ऑरियस या फिर स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनिया। अब आप इसको अगर यूज़ करें, इतना ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम है तो अलग अलग प्रकार के इन्फेक्शंस पे हम इनका प्रयोग कर सकते हैं उनको ठीक करने के लिए। जैसे कि कुछ इन्फेक्शंस हैं आपके बोन एंड जॉइंट्स के, वहाँ पर आप इनका प्रयोग कर सकते हैं, other than the urinary tract infections. Next, endocarditis में इसका प्रयोग किया जाता है। इंडोकार्डियासिस एक ऐसा इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि इंडोकार्डियम, इंडोकार्डियम क्या होती है, आपके हार्ट की जो इनर लाइनिंग होती है उसे इंडोकार्डियम बोलते हैं। वहाँ पर अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए तो वहाँ पर उस इनर लाइनिंग में इन्फ्लामेशन हो जाता है, उस कंडीशन को हम लोग इंडोकार्डियाइटिस बोलते हैं और इसके ट्रीटमेंट में इस ड्रग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा गैस्ट्रो इंटेस्टाइन गैस्ट्रोइंट्राइटिस, यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जो आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए और वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाए, उस केस में आप इसको दे देते हैं। मैलिग्नेंट ओटाइटिस एक्सटर्नला, ये जो एक ऐसी कंडीशन है, एक ऐसा इन्फेक्शन है जो कि जनरली आपके कानों में हो सकता है, ईयर कैनाल में और टेम्पोरल बोन में, और काफ़ी लीथल प्रकार का इन्फेक्शन है, यानी ये इन्फेक्शन होने पर कई बार जो है कंडीशंस काफ़ी ख़राब हो सकती है, सीरियस इन्फेक्शन होता है। और इस इन्फेक्शन को यानी कि आपके कानों के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए जो है इस ड्रग का प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट, इस रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो इन्फेक्शंस हैं उनमें इसका प्रयोग किया जा सकता है। सेलुलाइटिस में इसका प्रयोग करते हैं। सेलुलाइटिस जो है वो जनरली बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन है, जो कि स्किन के ऊपर जहाँ पर भी बैक्टीरिया का ग्रोथ होगा वहाँ पर रेडनेस, स्वेलिंग या फिर पेन इत्यादि जो है वो कॉज कर सकती है, इसके ट्रीटमेंट में इसका प्रयोग कर सकते हैं।
प्रोटियाइटिस में भी प्रयोग किया जाता है, यानी कि आपका जो प्रोस्टेट है वहाँ पर जो प्रोस्टेटिक ग्लैंड है उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहा है और वहाँ पर इन्फ्लामेशन इत्यादि कॉज हो जा रही है, इस कंडीशन में हम लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। एंथ्रेक्स में इसका प्रयोग किया जाता है। एंथ्रेक्स जनरली जो बीमारी है वो एक gram positive rod shape bacteria Bacillus anthracis के द्वारा होती है और जनरली एनिमल्स में पाई जाती है। लेकिन जब हम, क्योंकि हम एनिमल्स के बीच में ही रहते हैं, मान लीजिए गाय है, भैंस है, उनको हो गया, तो जो व्यक्ति उनके साथ काम कर रहा है उससे वो बैक्टीरिया उस व्यक्ति के अंदर यानी एनिमल से व्यक्ति के अंदर भी आ जाता है और इस कंडीशन में जो है प्रॉब्लम्स जो है वो बढ़ने लगती है। डोमेस्टिक एनिमल्स में अगर हो जाए तो हो जाता है। तो इस कंडीशन को भी ठीक करने के लिए हम लोग इस ड्रग का प्रयोग करते हैं ह्यूमंस में। नेक्स्ट है हमारा कैनक्रेड। कैनक्रेड जो है कंडीशन है वो एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज होती है जिसमें जो जेनाइटल्स हैं वहाँ पर घाव हो जाते हैं कई बार और उन घावों से कई बार ब्लड इत्यादि भी निकलने लगता है, पस इत्यादि जमा हो जाता है, बहुत दर्द होता है, पेन होता है, यूरिन करने में दिक्कत आने लगती है। उस कंडीशन को हम लोग कॉन्क्रेट बोलते हैं और इस कंडीशन में भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन ही होता है, इसीलिए इस ड्रग का प्रयोग किया जा सकता है। यानी जनरली बैक्टीरियल इन्फेक्शन जहाँ में भी होंगे यूज़ करेंगे। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो अलग अलग तरीके हैं, जैसे फेनलोनेफ्राइटिस है हमारा, सिट्राइटिस है या यूरेथ्राइटिस का क्या मतलब होता है, आपके किडनी में इन्फेक्शन हो रहा हो और इन्फ्लामेशन हो जाए उसको ठीक करने के लिए, ब्लैडर में इन्फेक्शन हो रहा हो उसको ठीक करने के लिए, यूरेथ्रा में इन्फेक्शन हो रहा हो उसको ठीक करने के लिए, या अदर जीआई ट्रैक के जो इन्फेक्शन हैं उनको भी, उनके ट्रीटमेंट में भी हम इस ड्रग का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं Metabolism की, तो जो Ciprofloxacin है इसका Metabolism जनरली लीवर में होता है और जो पिपराजिनाइल ग्रुप है उसमें मॉडिफिकेशन होने की वजह से ही इसका Metabolism होता है और हमें चार प्रकार के मेटाबोलाइट्स प्राप्त होते हैं। जनरली ये सीपाई सिप्रस वन ए टू के द्वारा इसका आपका Metabolism होता है आपके लीवर के अंदर। नेक्स्ट अगर बात करें तो जो मेटाबोलाइट्स हैं, जो चारों मेटाबोलाइट्स हैं उनके नाम आपको बता दे रहे हैं, डेस इथाइल इनी Ciprofloxacin, सल्फोसिप्रोफ्लॉक्सासिन, ऑक्सोसिप्रोफ्लॉक्सासिन और एन फॉर्माइल Ciprofloxacin. ये चार प्रकार के मेटाबोलाइट्स बनते हैं। जनरली पंद्रह परसेंट जो है मेटाबोलाइज ये ड्रग लीवर के अंदर हो जाती है और ये इन ये सभी जो आपके चारों मेटाबोलाइट्स हैं ये भी एक्टिव होते हैं और बैक्टीरिया के प्रति, यानी बैक्टीरिया को मारने के काम में ये भी आते हैं, लेकिन थोड़ी सी कम एक्टिविटी है then the Ciprofloxacin. लेकिन कुछ इसमें से ऐसे भी आ, हमारे आ, क्या नाम है, खास करके जैसे ऑक्सोसिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है ये एक एक्टिव मेटाबोलाइट है और कई बार अदर जो फ्लोरोक्विनोलोन्स हैं उनसे ज़्यादा एक्टिविटी भी शो करती है।
40 से 50% या कुछ जगहों पे लगभग 60% तक लिखा हुआ है कि जो हम ओरली एडमिनिस्ट्रेशन डोज देते हैं Ciprofloxacin की, वो बिना कोई मेटाबोलाइज हुए यानी बिना चेंज हुए यूरिन तक पहुंच जाती है। और हमने पहले भी कहा कि यूरिन का इन्फेक्शन अगर हमको दूर करना है तो यूरिन में ऐसे एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स को हमको पहुंचाना हो जिसका मेटाबोलाइज या तो कम से कम हो या फिर जिसके मेटाबोलाइट जो बन रहे हैं वो भी एक्टिव हों, तो फिर वो बैक्टीरिया को मारने के काम में आ जाते हैं। तो करीब 40 से 50% ये ड्रग बिना मेटाबोलाइज हुए या अनचेंज ड्रग जो है यूरिन तक पहुंच जाती है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहां पर हमने Ciprofloxacin और enoxacin दो एक इंपॉर्टेंट आपके urinary tract anti infective agents हैं, उनके बारे में एज पर योर सिलेबस जितनी जानकारी देनी चाहिए वो मैंने देने की कोशिश की। फिर भी अगर आपके कोई प्रश्न हो, कोई आपके कमेंट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उसको हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने B Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.